नमस्ते standard fifth subject Hindi chapter number eleven सच्चा बालक। स्टूडेंट्स लास्ट टाइम हमने जो हमारा चैप्टर नंबर इलेवन है सच्चा बालक, उसके बारे में अच्छे से समझा था। उसमें हमने एक सच्चा बालक है जो नौ साल का है, जिसका नाम है अब्दुल कादिर। वो कभी भी झूठ नहीं बोलता है, हमेशा अपनी माता के बताए हुए रास्ते पर ही चलता है और हमेशा सच बोलता है। तो इस कहानी से हमें सच बोलने की प्रेरणा मिलती है। और इस कहानी में हमें समझाया गया है कि जीवन में चाहे कितनी भी मुश्किलियाँ आए, पर जो मनुष्य अपने आदर्शों को नहीं छोड़ता, यानी कि हमारे जो अच्छे भाव होते हैं उसको नहीं छोड़ता है, वही महान व्यक्ति बनता है। इसलिए हमें हमेशा सच ही बोलना चाहिए और हमेशा सच्चाई के रास्ते पर ही चलना चाहिए, तो ही हम जीवन में कुछ अच्छा बनकर दुनिया में अपना नाम बड़ा कर पाएंगे। तो इस तरह हमने हमारा ये चैप्टर है वो अच्छे से समझा था। तो स्टूडेंट्स, आज हम इस चैप्टर के शब्दार्थ, मुहावरे, अभ्यास के प्रश्न और स्वाध्याय के प्रश्नों के बारे में समझेंगे। तो देखिए, आपकी टेक्स्ट बुक के पेज नंबर सेवेंटी सिक्स पर है शब्दार्थ। शब्दार्थ है, उसमें शब्द जो दिए गए हैं वो है काफिला। काफिला यानी कि यात्रियों का समूह। काफिला यानी कि यात्रियों का समूह। उसके बाद शब्द है अशरफिया। अशरफिया यानी कि सोने के सिक्के। अशरफिया यानी कि सोने के सिक्के। उसके बाद है वापस करना। वापस करना यानी कि लौटाना। वापस करना यानी कि लौटाना। उसके बाद शब्द है सदरी। सदरी यानी कि जैकेट। सदरी यानी कि जैकेट। उसके बाद शब्द है सरदार। सरदार यानी कि नेता या फिर मुखिया। सरदार यानी कि नेता या फिर मुखिया। उसके बाद शब्द है अस्तर। अस्तर यानी कि सिले कपड़े के भीतर की तह। सिले हुए कपड़े के भीतर की तह। उसके बाद शब्द है समाधि। समाधि यानी कि मकबरा या फिर मजार। समाधि यानी कि मकबरा या, या फिर मजार। उसके बाद शब्द है माँ। माँ यानी कि जननी या फिर माता। माँ यानी कि जननी या फिर माता।
उसके बाद शब्द है सदैव, यानी कि हमेशा या फिर सर्वदा। सदैव यानी कि हमेशा या फिर सर्वदा। उसके बाद शब्द है नेक, इसका मतलब है ईमानदार। नेक यानी कि ईमानदार। उसके बाद शब्द है ईश्वर। ईश्वर यानी कि भगवान, प्रभु या फिर अल्लाह। ईश्वर यानी कि भगवान, प्रभु या फिर अल्लाह। ठीक है। उसके बाद दिए गए हैं मुहावरे। मुहावरे है नेक रास्ते पर चलना यानी कि सही रास्ते पर चलना। नेक रास्ते पर चलना यानी कि सही, यानी कि जो ईमानदारी का रास्ता है उस पर चलना। उसके बाद मुहावरा है कड़क कर बोलना यानी कि कठोरता से बोलना। कड़क कर बोलना यानी कि कठोरता से बोलना, यानी कि जब कोई गुस्से से बोलता है तो उसे कहते हैं कड़क कर बोलना। ठीक है। अब देखिए अभ्यास में प्रश्न नंबर चार। प्रश्न नंबर चार में कहा गया है पढ़िए और समझिए। तो हमें इन सभी शब्दों को पढ़ना है, समझना है और हमारी नोटबुक में भी लिखना है। पहला शब्द है माँ और उसका उत्तर है बाप। माँ, बाप। दूसरा शब्द है बड़ा और उसका उत्तर है छोटा। बड़ा, छोटा। तीसरा शब्द है सच और सामने शब्द है झूठ। सच, झूठ। चौथा शब्द है नेक और सामने उत्तर है बेईमान। नेक, बेईमान। पांचवा शब्द है प्रसिद्ध और सामने उत्तर दिया गया है अप्रसिद्ध। प्रसिद्ध, अप्रसिद्ध। छठा शब्द है आज और सामने उत्तर है कल। आज, कल। सातवां शब्द है पास और सामने उत्तर है दूर। पास, दूर। स्टूडेंट्स, हमें इन सभी शब्दों को देखकर और पढ़कर समझ में आ जाता है कि ये जो सभी शब्द है वो है विलोम शब्द। तो हमें ये इन सभी विलोम शब्द को हमारे नोटबुक में भी अच्छे से लिखना है। ओके, अब देखिए स्वाध्याय में प्रश्न। तो स्वाध्याय है आपकी टेक्स्ट बुक के पेज नंबर 78 पर। उस पे दिया गया है प्रश्न नंबर एक, प्रश्नों के उत्तर दीजिए। उसमें प्रश्न नंबर एक है, काफिला कहाँ जा रहा था? काफिला कहाँ जा रहा था? उत्तर है, काफिला बगदाद जा रहा था। काफिला बगदाद जा रहा था। दूसरा प्रश्न है, बालक की उम्र कितनी थी? बालक की उम्र कितनी थी? उत्तर आएगा, बालक की उम्र नौ साल की थी। बालक की उम्र नौ साल की थी। तीसरा प्रश्न है, लड़के के पास कितनी अशर्फियाँ थी? लड़के के पास कितनी अशर्फियाँ थी? उत्तर है, लड़के के पास चालीस अशर्फियाँ थी। लड़के के पास चालीस अशर्फियाँ थी। चौथा प्रश्न, लड़के ने अशर्फियाँ कहाँ रखी थी? लड़के ने अशर्फियाँ कहाँ रखी थी? उत्तर है, लड़के ने अशर्फियाँ अपनी सदरी के अस्तर में रखी थी। लड़के ने अशर्फियाँ अपनी सर्दी के अस्तर में रखी थी। पांचवा प्रश्न, लड़के की माँ ने उसे क्या सीख दी थी? लड़के की माँ ने उसे क्या सीख दी थी? उत्तर है, लड़के की माँ ने उसे हमेशा सच बोलने की सीख दी थी। लड़के की माँ ने उसे हमेशा सच बोलने की सीख दी थी। छठा प्रश्न, डाकुओं ने लड़के से क्या सीखा? डाकुओं ने लड़के से क्या सीखा? उत्तर है, डाकुओं ने लड़के से ईमानदारी सीखी। उन्होंने सोचा कि इतना छोटा लड़का अपनी माँ की सीख मानकर चलता है और हम हैं कि अपने भगवान के बताए हुए नेक रास्ते पर नहीं चलते। उस दिन से उन्होंने लूटमार करना छोड़ दिया और नेक रास्ते पर चलने की प्रतिज्ञा ली। फिर से एक बार, डाकुओं ने लड़के से ईमानदारी सीखी। उन्होंने सोचा कि इतना छोटा लड़का अपनी माँ की सीख मानकर चलता है और हम हैं कि अपने भगवान के बताए हुए नेक रास्ते पर नहीं चलते। उस दिन से उन्होंने लूटमार करना छोड़ दिया और नेक रास्ते पर चलने की प्रतिज्ञा की। उसके बाद देखिए सातवां प्रश्न, सच बोलने वाला बालक कौन था? सच बोलने वाला बालक कौन था? उत्तर है, सच बोलने वाला बालक अब्दुल कादिर था। सच बोलने वाला बालक अब्दुल कादिर था। आठवां प्रश्न, अब्दुल कादिर की समाधि कहाँ है? अब्दुल कादिर की समाधि कहाँ है? उत्तर है, अब्दुल कादिर की समाधि बगदाद में है। अब्दुल कादिर की समाधि बगदाद में है। ठीक है, तो इस तरह हम प्रश्नों के उत्तर लिखेंगे। अब देखिए प्रश्न नंबर दो, सही जोड़े मिलाइए और वाक्य प्रयोग कीजिए। यानी कि यहाँ पर जो जोड़ी मिलानी है, उसके लिए हमें एक एक वाक्य बनाकर भी लिखना है, यानी कि ये हो, हो, होगा मुहावरे का अर्थ देकर वाक्य में प्रयोग कीजिए। ठीक है, इसमें पहला है ककड़ कर बोलना। इसका उत्तर है कठोरता से बोलना। ककड़ कर बोलना, इसका उत्तर है कठोरता से बोलना। इसके लिए हम वाक्य बनाकर लिखेंगे, पिताजी ककड़ कर बोले तो नौकर ने चोरी कबूल कर ली। पिताजी ककड़ कर बोले तो नौकर ने चोरी कबूल कर ली। दूसरा है घुटने टेकना। इसका उत्तर है हार मानना। घुटने टेकना यानी कि हार मानना। इसके लिए हम वाक्य बनाएंगे, अंग्रेजों ने गांधी जी के आगे घुटने टेक दिए थे। अंग्रेजों ने गांधी जी के आगे घुटने टेक दिए थे। तीसरा है नेक रास्ते पर चलना। इसका उत्तर है सही रास्ते पर चलना। नेक रास्ते पर चलना यानी कि सही रास्ते पर चलना। इसके लिए हम वाक्य बनाकर लिखेंगे, संत हमको नेक रास्ते पर चलने की सीख देते हैं। संत हमको नेक रास्ते पर चलने की सीख देते हैं। उसके बाद चौथा है आँखों का तारा। उत्तर है बहुत प्यारा। आँखों का तारा, उत्तर आएगा बहुत प्यारा। इसके लिए हम वाक्य बनाकर लिखेंगे, माँ के लिए बेटा अपनी आँखों का तारा होता है। माँ के लिए बेटा अपनी आँखों का तारा होता है। उसके बाद पांचवा है कान फूंकना, यानी कि किसी के विरुद्ध कुछ कहना। कान फूंकना यानी कि किसी के विरुद्ध कुछ कहना। इसके लिए हम वाक्य बनाकर लिखेंगे, कई लोग सास बहू के कान फूंक कर उनमें झगड़ा करवाते हैं। कई लोग सास बहू के कान फूंक कर उनमें झगड़ा करवाते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इस तरह हम स्वाध्याय के प्रश्न भी हमारी नोटबुक में लिखेंगे। और हमारा यहाँ पर चैप्टर नंबर इलेवन है वो समाप्त होता है। तो इस चैप्टर के शब्दार्थ, मुहावरे, अभ्यास का प्रश्न और स्वाध्याय के प्रश्नों, ये सभी आपको आपकी नोटबुक में सुंदर अक्षरों के साथ लिख लेना होगा। Okay, thank you.